नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम बात करने वाले हैं एक जनरल डाउट के बारे में कि इस बैटरी में आपको पानी भरना चाहिए कि नहीं भरना चाहिए और कब भरना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि ये दोनों ढक्कन निकाल के कम से कम आपको सिक्स मंथ्स में एक बार चेक कर लेना है कि वाटर का लेवल आपकी बैटरी में कितना है। हालांकि ये मेंटेनेंस फ्री है, इसमें कोई ज़रूरत नहीं होती है, पर फिर भी आप चेक कर लेंगे तो आपकी बैटरी लॉन्ग लाइफ चलती रहेगी, राइट। ये दोनों ढक्कन आपको रिमूव करके चेक करना है। ये तो होगी चीज़। कुछ बैटरियों में यहाँ पे एक बल्ब जैसा लग रखा होगा, मतलब ट्रांसपेरेंट कलर का। वहाँ पे अगर ग्रीन कलर का सिग्नल आ रहा है तब आपकी बैटरी सही है, अगर वो ट्रांसपेरेंट है, बिल्कुल जीरो है, मतलब आपको पानी फिल करना पड़ेगा इन दोनों ढक्कन में, ठीक है। वो कुछ बैटरियों में यहाँ पे रहता है और हमारी बैटरी में कुछ नहीं है तो आपको इसको खोल के ही चेक करना पड़ेगा। दूसरी चीज़ आपको अपनी बैटरी में चेक करनी होती है कि यहाँ पे दोनों टर्मिनल पे कोई क्रोजन ना आए, कोई वाइट कलर का सबस्टांस यहाँ पे ना बन जाए। तो आपको दोनों टर्मिनल पे हल्का हल्का ब्रश, जो टूथब्रश होता है ना, उससे मार के वहाँ पे साफ़ कर लीजिए। गर्म पानी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे आप अपनी बैटरी को साफ़ कर लीजिए। हल्की हल्की यहाँ पे ग्रीस लगा दीजिए। ग्रीस लगाने का एक ही मकसद है कि यहाँ पे क्रोजन नहीं पकड़ना चाहिए दोनों टर्मिनल्स पे, यहाँ उसके ऊपर में, राइट। तो इनका ढक्कन रिमूव करने का सिंपल तरीका है, आपको एक फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर लेना है। स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप इसका जो ढक्कन है इसको खाली थोड़ा सा लिफ्ट करिए, लिफ्ट करके ये बाहर निकल जाता है। पर ध्यान रखिएगा, स्प्लैश आपकी आंखों पे नहीं पड़ना चाहिए, आईज़ के ऊपर में बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए, फेस के ऊपर बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए। एसिड होता है, ठीक है, आपकी बॉडी में बर्न्स ये कर सकता है, ठीक है। तो इस सेल अंदर देख रहे हैं आप जो कार्डबोर्ड जैसे लग रखे हैं, तो हर सेल का एक पार्टीशन होता है, इसमें पानी भरा रहता है, मतलब ये एसिड ही है यार एक किस्म से समझ लीजिए। अगर आपको टॉपअप करना है तो खाली डिस्टिल्ड वाटर का ही यहाँ पे यूज़ किया जाता है। अब मैं एक तरीका बता देता हूँ आपको चेक करने का कि आपको कितना वाटर लेवल फिल करना है। तो मैं बता दूं, सबसे पहले तो आपको देखना है कोई सा भी सेल जो है वो ड्राई नहीं होना चाहिए, यहाँ पे आपको सब में पानी दिखना चाहिए। पहली चीज़ तो ये, पूरे जितने भी ये कार्डबोर्ड जैसे नीचे लग रखे हैं ना, इनके ऊपर तक पानी आना चाहिए। और दूसरा तरीका, अगर आपको टॉपअप करना है तो आपको खाली देखना है कि जो आपकी बैटरी का प्लास्टिक वाला हिस्सा है वहाँ तक आपको पानी भर देना है, मतलब ऊपर तक नहीं, खाली उसके बॉटम तक, जो होल रखा है बॉटम तक। अब ये देखेंगे मेरे हाथ में डिस्टिल्ड वाटर है, ठीक है, ये मैं लेके आया हूँ, बीस से रुपये से लेके चालीस रुपये तक मिल जाता है distilled water, specialise in battery, radiator and coolant, ठीक है। तो कूलेंट में जो जो डिस्टिल्ड वाटर यूज़ करते हैं वो भी यही होता है, ठीक है। मेडिकल पर्पज़ के लिए ये नहीं है, मेडिकल की शॉप पे भी मिल जाता है आसानी से, कोई बड़ी बात नहीं है। ट्वेंटी रुपीज़ से फोर्टी रुपीज़ की ये बॉटल मिल जाती है आसानी से आपको मार्केट में, कहीं से भी आप इसको परचेस कर सकते हैं ईजिली। यही पानी आपको बैटरी में डालना है, नॉर्मल टैप वाटर आप यूज़ मत कीजिए, वो ख़राब कर देगा आपकी बैटरी को, राइट। तो अगर आप इस तरह की बॉटल परचेस करते हैं तो आपको खासी परेशानी आएगी इसका ढक्कन खोलने में। ये ऊपर वाला तो ठीक है, रिवॉल्व करके रिमूव हो जाएगा। अंदर देखेंगे आप इसके सील लग रखी है, तो उसका सील रिमूव करने का बहुत सिंपल सोल्यूशन है, मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, परेशान होने वाली बात नहीं है। यहाँ पे एक पुल टाइप का मतलब अंदर हैंडल जैसा लग रखा है, तो इसको ऊपर खींच के इसका जो सील है अंदर वाली वो निकल जाती है ईजिली, ठीक है। अभी तो मैं एक हाथ से काम कर रहा हूँ तो थोड़ा मुझे परेशानी हो रही है इसको निकालने में, तो ये अभी टूट चुका है इसीलिए। तो अगर टूट गया तब भी कोई दिक्कत नहीं, अगर आपके साथ में ऐसा हो जाता है तो इसको सिंपली जो है वो अंदर की तरफ में पुश कर देंगे आप तो सही हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ऊपर से खींचने की कोशिश करेंगे तो नहीं होगा, अंदर इसको आप सिंपली पुश कर दीजिए। हमारे को खाली इसमें से पानी निकालना है और कोई हमारा यहाँ पे पर्पस नहीं है, ठीक है।
तो इतना काम अपना हो चुका है। तो अब बारी आती है बैटरी में पानी डालने की। तो आपको इसमें ध्यान रखने की सबसे ज़रूरी जो चीज़ है वो ये है कि इसको ओवरफिल नहीं करना है, ठीक है। बिल्कुल हल्की हल्की ड्रॉप्स, मतलब बहुत थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालना है। सिर्फ उतना ही डालना है कि जो बैटरी का अपर जो प्लास्टिक पार्ट है, जो इसके होल्स हैं, जो उसमें बॉटम है होल का, वहाँ तक ही इसको भरा जाए। मतलब जहाँ पे प्लास्टिक जो बैटरी वाली ख़त्म हो रही है, सिर्फ वहीं तक इसको भरा जाए। ज़्यादा ऊपर तक बिल्कुल बिल्कुल ओवरफिल्ड इसको बिल्कुल नहीं करना है, उसका कोई फ़ायदा आपकी बैटरी में नहीं होने वाला है। देखेंगे अभी मैंने जो पानी फिल किया है ना, वो जस्ट इसके बॉटम तक फिल किया है, जो प्लास्टिक है इसके जस्ट बॉटम तक, नीचे तक, ठीक है। और मेरे जो सारे सेल्स हैं, तीनों सेल मेरे आराम से कवर हो चुके हैं। तो उसके बाद में जब एक पार्ट मेरा कंप्लीट हो चुका है तो इस कवर को, जो प्लास्टिक का कवर है, इसको अच्छी तरह से बंद करना बिल्कुल नहीं भूलना है। कुछ बैटरियों में यहाँ पे स्क्रू टाइप का लग रखा होगा, वो स्क्रू आपको टाइट करने पड़ेंगे। छः स्क्रू रहते हैं, ऑलमोस्ट छः या आठ स्क्रू रहेंगे। तो ये खास ज़रूरी चीज़ है आपको ध्यान रखने की, ठीक है। सेम उसी तरह आपको दूसरा कवर जो है, इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको पुल करना पड़ेगा। पुल करने के बाद में ये खुल जाएगा। ध्यान ये रखना है सर, स्प्लैशेस जो हैं वो आपकी आईज़ पे या फेस पे या कपड़ों पे नहीं जाने चाहिए, उससे बर्न्स होते हैं, राइट। एसिड ही होता है यार। और कभी भी अगर आप बैटरी लेके भी जाते हैं ना इधर उधर, तब भी ध्यान रखना है कि इसको टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना है, उछालना नहीं है, ये आपको जला देगी यार, गंदे वाला जला देगी, ठीक है। हालांकि बैटरी मेंटेनेंस पे अच्छी सी वीडियो बनाऊंगा एक मस्त वाली मैं, पर ये खाली डिस्टिल्ड वाटर के लिए मैंने आपको बताया था। और एक मज़ेदार चीज़ बताता हूँ आपको लास्ट में वीडियो में। तो <clears throat> अभी जो पानी फिल कर रहा हूँ ना मैं, आप देखेंगे पूरा ओवरफिल मैंने नहीं किया है, मतलब पूरे होल्स नहीं भरे हैं, सिर्फ वहीं तक पानी भर रहा हूँ जहाँ तक कि मेरा बैटरी का जो अपर प्लास्टिक पार्ट है वो मेरा टच कर रहा है नीचे तक। इसके अलावा मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर कोई डेब्रीज वगैरह आपको सामने दिख रही है तो वो आप निकाल सकते हैं, पर जैसे मैंने अभी गलती करी वैसे आपको नहीं करनी है, हाथ से नहीं करना है, ठीक है। मतलब यार सिंपल सी बात है, प्रिकॉशंस अपने को लेना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है ना, अभी बॉडी इंजरी हो जाएगी तो उसमें क्या फ़ायदा होगा, कोई फ़ायदा ही नहीं होगा, क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड रहता है ये H two S O four, और वो डेंजरस होता ही होता है, ठीक है। और ध्यान रखना है कोई सिगरेट विगरेट नहीं पीनी है अगर आप में से कोई स्मोकिंग करता है तो, हालांकि स्मोकिंग करना ही नहीं चाहिए। इसके बगल में आ, मतलब बिल्कुल भी बर्न्स वगैरह नहीं होने चाहिए, यहाँ पे कोई आ, जो फ्लैश वगैरह है, मतलब आ, आग वगैरह इसके बगल में नहीं चलनी चाहिए, और आपका इंजन ऑफ रहना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है बिल्कुल ज़रूरी। और ढक्कन इसके नाइसली एकदम टाइट कर देने। तो अब ये ढक्कन मेरे बंद हो चुके हैं, मेरा बैटरी जो है इसमें पानी भरा जा चुका है। टर्मिनल अगर आपको क्लीन कर लेने हैं, अगर आपके ख़राब हैं यहाँ पे, मतलब कोरोजन हो रखी है, तो इतने से आपकी बैटरी जो है वो मस्त चलने वाली है सालों साल। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पे बड़ी मस्त वाली। मेरी बैटरी की आप डेट देखेंगे ना तो यहाँ पे ध्यान देंगे तो 28 मई 2016, 2016 से साहब ये मेरी स्टॉक बैटरी है जो गाड़ी में मेरे लग के आई थी, अभी तक मैं इसी को यूज़ कर रहा हूँ। मेरी बैटरी में कोई इशू नहीं आया है।
और उसका रीज़न बताऊंगा आपको मैं एक नेक्स्ट वीडियो में कि ऐसा क्या हुआ कि मेरी बैटरी जो है अभी तक ख़राब नहीं हुई और काफ़ी लोगों को बैटरी की शिकायत क्यों आई। ठीक है, 2016 से अभी तक मैं यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, मैं अकेला नहीं हूँ, बहुत सारे लोग अच्छी तरह से इसको यूज़ कर रहे हैं। चार साल मेरी बैटरी को हो चुके हैं, स्टॉक बैटरी को एकदम फर्स्ट क्लास चल रही है, कोई इशू नहीं आ रहा है। मैं आपको बताऊंगा क्यों कुछ लोगों को इश्यूज आए थे और क्या प्रॉब्लम है इस बैटरी में, आपको किस तरह से अच्छी तरह से इसको यूज़ करना चाहिए, सारा एक वीडियो में बताऊंगा। तो आशा करता हूँ एक छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।